हेलो दोस्तों, डेकोरेशन करने से पहले जो स्टेज आप सेटिंग कीजिएगा तो किस तरह से स्टेज स्टेज सेटिंग करना है और स्टेज आप अगर बनवाना चाहते हैं तो कैसे बनवाइएगा स्टेज, तो आप देख लीजिए। इसका तो वीडियो मैं अपलोड कर ही चुका हूँ, एक बार मैं आपका दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। ये स्टेज का जो आप फ्रेम देख रहे हैं, ये फ्रेम जो देख रहे हैं ना, ये सवा इंची के लोहा के एंगल में, इसको एंगल को सवा इंची बोला जाता है। सवा इंची, डेढ़ इंची, डेढ़ इंची का जो एंगल आता है, लेकिन ये सवा इंची के एंगल में ये सात बाय पाँच का एगो एंगल है। देख लीजिए यहाँ जो आप पाइप इसको लगा हुआ है, यहाँ पाइप यहाँ से लेकर के फिर देख लीजिए वहाँ जो कोना में लगा हुआ है, देख रहे हैं ना, पाँच फीट चौड़ा हुआ और इसका जो लंबाई है सात फीट है। देख लीजिए इसका जो लंबाई आपका जो है ये सात फीट हुआ और चौड़ा है पाँच फीट। इस हिसाब से ये आठ पार्ट स्टेज स्टेज इसमें लगा हुआ है। तो आपको सात चौका अट्ठाईस और पाँच दूना दस, टोटल स्टेज आपको हो गया अट्ठाईस बाई दस का हो गया। देख रहे हैं ना, ये अट्ठाईस बाई अट्ठाईस बाई अट्ठाईस बाई दस का टोटल स्टेज है। इसको सेटिंग करने के बाद एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, देख लीजिए इसको सेटिंग करने के बाद जो है पाइप को एक दूसरे में बहान देना है। देख लीजिए ये जो बहाना हुआ है इसको एक दूसरे में पाइप को बहान देना है ताकि ये जो एक दूसरे से लगा रहे एक दूसरे इधर से इधर घसके नहीं, एक सट पूरा सट जाएगा यहाँ पे। और ये डेढ़ इंची का पाइप हुआ, ये डेढ़ इंची का सॉकेट हुआ, ये देख रहे हैं ना, ये डेढ़ इंची का सॉकेट है और ये डेढ़ इंची का पाइप है। तो एक पाइप में गुना बना हुआ ही आता है, किसी भी दुकान में आप हार्डवेयर के दुकान में जा कर के आप इसे ले सकते हैं। देख लीजिए नीचे जो देख रहे हैं गुना बना हुआ है, दोनों साइड गुना बना हुआ आता है। या तो आप गुना बना हुआ भी ले सकते हैं, अगर नहीं एगो पाइप अगर बीस फीट का खरीद करके अब उससे आप उसमें आप गुना बनवा भी सकते हैं डेढ़ इंची का। तो इस तरह का अगर आपको बनवाना होगा, अगर आपको स्टेज अगर बनवाना है तो आप बनवा सकते हैं। देखिए इसको सेटिंग करने के बाद इसमें आप पलाई लगा सकते हैं। देख रहे हैं ना, इस पलाई है, इसमें आप पलाई भी लगा सकते हैं। पलाई अगर आपको नहीं देना है, पलाई तो थोड़ा कमज़ोर होता है, इसमें पलाई भी दे सकते हैं। अगर पलाई नहीं देना चाहते तो इसको आप तख्ता लगा सकते हैं, आम का तख्ता जो है, आम का तख्ता आता है, जो आम का तख्ता आपको मजबूत रहेगा। जैसे कि देख लीजिए, देख लीजिए ये हुआ तख्ता, ये आम का तख्ता है जो एक दूसरे में ज्वाइंट है। अगर सिंगल सिंगल इसका इसलिए नहीं रखे हुए हैं, सिंगल सिंगल इसका इसके नहीं रख इसलिए नहीं रखे हुए हैं कि मतलब सिंगल सिंगल रखने में तख्ता हरा जाता है। सिंगल सिंगल आप रखने में आपको तख्ता हरा जाएगा, लेकिन अगर इसको अगर एक दूसरे में पटवा दीजिएगा पीछे से लगा करके देखिए, जैसे तरह जैसे इस तरह देख रहे हैं ना, ये सॉकेट ये है, ये बीट हुआ, बीट लगा करके इसमें आप इसको सेटिंग कर दीजिए तो ये एक दूसरे से बना रहेगा ताकि लगाने में आपको भी दिक्कत नहीं होगा। एक एक बारी बारी सिंगल सिंगल करके तख्ता लगाने से अच्छा है इसको इसमें एक दूसरे में पटवा दीजिए। कैसे पटवाना है सो आप देख सकते हैं। देख लीजिए इसमें, देख लीजिए इसमें जो बीट जो लगा हुआ है, देख रहे हैं ना, देख लीजिए ये जो बीट जो लगा हुआ है पूरा टोटल बीट देख लीजिए, यहाँ से लेकर वहाँ तक जो बीट लगा हुआ है, देख रहे हैं बीट, यही बीट से लगा हुआ है। इसको आराम से इसको बीट को बैक साइड में बीट से लगा करके इसको पटवा दीजिए, एक नंबर आपका हो जाएगा। तो इसी हिसाब से आपको लगाना है। जैसे कि देख लीजिए पलाई सेटिंग हो रहा है, तो पलाई तो इमरजेंसी आइटम में है कि जब आपको मान के चले आपके पास पैसा नहीं है तो आप सस्ता सुविधा में करना चाहते हो तो पलाई लगा सकते हैं, ताकि तख्ता महंगा पड़ेगा, तख्ता बहुत महंगा पड़ता है। और पलाई अगर आप लेते हैं तो सस्ता पड़ जाएगा। तो इसी हिसाब से पलाई सेटिंग कर लीजिए। स्टेज कैसे सेटिंग करना है, कैसे खड़ा करना है, तो आप समझ ही लिए हैं। पलाई देख लीजिए कि जितना बार जितना का आपको, जैसे कि सात बाय पाँच का पलाई है तो पाँच फीट चौड़ा रखिए या सात फीट चौड़ा रखिए। जैसे कि मेरा इसका चौड़ाई है पाँच फीट, तो हम तख्ता पाँच फीट चौड़ा काटे हुए हैं, देख रहे हैं ना, पाँच फीट चौड़ा इसका काटे हुए हैं। और स्टेज का सात फीट चौड़ाई है तो इसमें दो पाँच दो गो पाँच फीट वाला, एगो बीच में एक फीट वाला, इसी हिसाब से आपको लगाना है। लग लग जाएगा, इसी हिसाब से तख्ता लगेगा। अब पलाई रखिएगा तो पलाई आपको सस्ता पड़ेगा। अगर आप तख्ता लेते हैं तो तख्ता थोड़ा महंगा पड़ता है, लेकिन तख्ता चलेगा, तख्ता आपको ज़्यादा देर तक चलता है। पलाई आपका ख़राब होने का डर रहता है। पलाई अगर पानी का पलाई जो है पानी झेलेगा नहीं, समझ गए ना, पलाई आपका पानी नहीं झेल सकता है, लेकिन तख्ता जो है पानी बरसात तरसात जो भी है सब झेल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। इसलिए आप पलाई ही बेटर रहेगा। पलाई आप लगाते हैं तो अगर पलाई आपको बेटर रहेगा कि पलाई अगर सॉरी पलाई तख्ता बेटर रहेगा। तख्ता पर लगाते तख्ता आपको सालों साल चलेगा, एक मंथ से पैसा फंसेगा मोटा रकम, लेकिन उसमें तख्ता आपको बेटर रहेगा। जिस हिसाब से आपको बनाना है स्टेज सात बाय पाँच का बनाइए, सात बाय छः का बनाइए, तो उस हिसाब से आपको तख्ता भी कटवाना होगा, या पलाई रखना है तो पलाई भी आपको उस हिसाब से कटवाना होगा। तो आप देख लीजिए, आप सस्ता या महंगा जो भी आपको लगाना है आप लगा सकते हैं। देख लीजिए स्टेज तख्ता इसे स्टेज अगर सेटिंग करने के बाद आप देख रहे हैं कि पीछे में बांस का फ्रेमिंग नहीं लगा हुआ है, देख रहे ना, पीछे बांस का फ्रेमिंग नहीं लगा हुआ है क्योंकि पंडाल इसमें नहीं है, ब्याह बनी है, तो बांस का फ्रेमिंग नहीं लगा हुआ है, तो आप अपने से बांस का फ्रेमिंग इसमें लगा सकते हैं। जैसे देख लीजिए स्टेज का जो पाइप है उसी में आप सिंगल सिंगल बांस बांध दीजिए, देख रहे हैं ना, छोटा छोटा बांस, ज़्यादा लंबा बांस नहीं बांधना है, छोटा छोटा बांस बांध दीजिए इस हिसाब से हर एक हर एक खाँच पे। देख लीजिए एक दूसरा पहला खाँच यहाँ से शुरू हुआ है, पहला यहाँ से लगाइए, बाद दूसरा, बाद फिर ऐसे देख लीजिए, फिर तीसरा और चौथा वहाँ, पाँच गो बांस आपको लगाना है। पाँच गो बांस लगाने के बाद फिर उसको ऊपर से एक तो बांस बांध देना है, तो आपका ये सेटिंग हो जाएगा, ये पीछे का फ्रेमिंग सेट हो जाएगा। ताकि आप जो सी भी सी जो इसमें लगाइएगा, तो कोई भी फ्रेम इसमें खड़ा कीजिएगा तो आप इसमें बांस में बांध करके इसको सेटिंग कर सकते हैं। देख लीजिए फ्रेमिंग बनाने के लिए आपको टंडाल वंडाल का ज़रूरत नहीं है। स्टेज का पाइप लगा हुआ है, स्टेज के पाइप में बांस को बांध दे, ठीक है ना। जैसे कि चार पार्ट स्टेज लगा हुआ है तो चार गो बांस आपको बांधना है। पहला बांस यहाँ बना गया है, देख लीजिए ना, पहला बांस यहाँ बनाया है, दूसरा बांस वहाँ बनाएगा, और तीसरा वहाँ, और चौथा वहाँ। इस हिसाब से आपको चार गो बांस बांध देना है। चार गो बांस बांध दीजिएगा आपका फ्रेमिंग, और उसके बीच से वो बांस बनाएगा। देख लीजिए कैसे बना रहा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ।
देख लीजिए पाइप बांधने के बाद इस तरह का फ्रेमिंग आप बना ले सकते हैं। देख लेना फ्रेमिंग आपको इसी तरह से बनवाना है। अगर बांस का फ्रेमिंग अगर नहीं बना हो, पंडाल का फ्रेमिंग अगर नहीं बना हुआ हो, तो आप पहले तो सिंगल सिंगल पाइप जैसे बांधा गया देख लेना, चार गो पाइप सिंगल सिंगल बांधा गया है, सिंगल सिंगल उसे पाइप बांध ले स्टेज के पाइप में। स्टेज के पाइप में बांधने के बाद इस तरह से लंबा लंबी जो सिंगल सिंगल बांस होगा लंबा लंबी, अगर एगो लंबा लंबी बांस नहीं होगा तो दो गो तीन गो जोड़ करके जिस तरह से जोड़ करके बांधा जा रहा है, इस तरह से जोड़ करके इसको बांध करके बीच बैक साइड में इसको फ्रेमिंग बनवा ले, ताकि जो भी आप डेकोरेशन कीजिएगा बैक साइड में उसको सपोर्ट के लिए सपोर्ट करने में दिक्कत ना हो। इसी हिसाब से आपको देखिए पूरा बना जो है, एक लास्ट में बचा हुआ है, आराम से इसको बांध करके क्लियर कर ले, ताकि बैक साइड में जो भी डेकोरेशन आपको करना होगा, चाहे वो सी लगाइए या पाटा पिलर लगाइए, उसको सपोर्ट करने में आपको किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो, किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो। फ्रेमिंग लगने के बाद देख लीजिए, फ्रेमिंग लगने के बाद जो है पाटा में कपड़ा लगा ले, इस तरह से पाटा में कपड़ा लगता है। देख लीजिए पाटा में कपड़ा लगाने के बाद जो है देख लीजिए वाइट पिंक का इसमें लगेगा कपड़ा, वाइट और पिंक। देख लीजिए ये हो गया आपका दस फीट का कपड़ा। देखिए नौ फीट का ये सील है, जो नौ फीट का सी तैयार हो रहा है। जो स्टेज जो आप देखें लगा हुआ था इसी इसी का इसी तरह का काम होगा। बीच सेंटर में आपको नौ फीट का सी रहेगा और उसके बाद इसके जो इसके नीचे जो रहेगा छः फीट छः फीट का सी रहेगा। तो नौ फीट और छः फीट का सी तैयार हो रहा है। स्टेज तो तैयार हो ही चुका है, उसका फ्रेमिंग बांस के फ्रेमिंग कैसे बना जाता है वो भी आप देख ही चुके हैं किस हिसाब से बना जाता है। तो नौ और छः का सी
से सीधे टावर।
नौ फीट और छः फीट का सी तैयार होने के बाद पाटा जो देख लीजिए इस हिसाब से पाटा में जो कपड़ा लग रहा है आठ फीट दस फीट और सात फीट, इस हिसाब से पाटा में कपड़ा लगेगा। देख लीजिए पाटा में कपड़ा लग चुका है। पाटा का चौड़ाई आप मान मान लीजिए कि आठ बाई तीन है, आठ बाई तीन, दस बाई तीन, सात बाई तीन इस हिसाब से लगता है। इसमें जो हाफ डी लगता है वो हाफ डी लगेगा। तो अब ये वर्किंग चल रहा है, मैं इसका पार्ट वन पार्ट टू करके वीडियो में अपलोड करूँगा, क्योंकि एक पार्ट में वीडियो अपलोड नहीं होगा। एक पार्ट का वीडियो अगर अपलोड करते हैं तो उसमें महंगा अथी ज़्यादा लंबा पड़ जाएगा वीडियो, इसलिए दो पार्ट में वीडियो अपलोड होगा। इस हिसाब से आपको कपड़ा लगाना है, कपड़ा के हिसाब से लगाना है। देख लीजिए जैसे कि मान के चलिए आठ दस फीट का पाटा है या आठ फीट का पाटा है, तो इसके हिसाब से आप कपड़ा काट ले, हल्का सा बढ़ा करके देख लीजिए, हल्का सा बढ़ा करके आपको कपड़ा कपड़ा काटना है, ठीक है। हल्का सा बढ़ा बढ़ा कर कपड़ा काटने के बाद इसको सीधा सीधे इसमें कपड़ा मारना है, क्योंकि जो डेकोरेशन होगा इसमें सीधा सीधी कपड़ा लगता है, इसमें कॉर्केट नहीं लगेगा। इस चीज़ को भी ध्यान रखना है कि इसमें जो कपड़ा लगेगा वो सीधा सीधी लगेगा, जैसे इस तरह हिसाब से लगा हुआ है सीधा सीधी, इसमें कॉर्केट कपड़ा नहीं लगाया जाता है, चूँकि इसमें फेस्टिंग कपड़ा का फिर काम होगा। तो फेस्टिंग कपड़ा का काम होने के बाद इसका बैक साइड का जो कपड़ा है वो लमसम ढका ही जाता है।
तो आप इसमें Pata main kapda लगा लें, जैसे कि दस फीट हुआ, ये दस फीट हुआ वो, और ये आठ फीट हुई। दस फीट का दो गो, आठ फीट का दो गो, सात फीट का दो गो, छः गो पाटा लगेगा इसमें, तीन गो एक साइड से, तीन गो एक साइड से। और बीच सेंटर में जो है नौ नौ आठ छः जो सी होता है, नौ आठ छः सी इसमें लगाया जाएगा। इस हिसाब से देख लीजिए। तो वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, इस कारण हम इसको दो पार्ट में वीडियो अपलोड करेंगे। तो अपने पार्ट वन पार्ट टू करके, क्योंकि एक पार्ट में अगर वीडियो बनाते हैं तो बहुत लंबा चल जाएगा, इसी कारण इसको दो पार्ट में वीडियो बनेगा। देख लीजिए Pata main kapda लगाने का तरीका यही है, सीधा सीधी कपड़ा है ये। इसको आराम से टाइट करके और तार तार जो चौबीस नंबर जो तार आता है वो तार से इसको टाइट कर दीजिए। देख रहे हैं ना, इस हिसाब से चौबीस नंबर जो तार आएगा वो तार से इसको आराम से इसको टाइट कर दे। देख लीजिए नौ फीट का ये सी है, नौ फीट के सी में गार्डन हो रहा है। ऑर्किड और कार्नेशन का गार्डन होगा इसमें, ऑर्किड और कार्नेशन। इस हिसाब से आपको कार्नेशन में आपको साल का सीखी लगेगा जरा, देख रहे हैं ना। ये फर्स्ट वीडियो है, कार्नेशन में आपको कार्नेशन लगाया जा रहा है। तो कार्नेशन इसके बीच में जो आप जगह देख रहे हैं, बीच में जो ऑर्किड के बाद जो बीच में जगह गैप गैप जो खाली जो खाली जो जगह देख रहे हैं, वो खाली खाली जगह में पूरा कार्नेशन लगाया जाएगा।